दोस्तों, आज हम एक्सप्लेन करने वाले हैं हाल ही में web series hack crimes online के बाकी के एपिसोड्स को। अगर आपको पहले का एपिसोड देखना है तो आप आई बटन पर क्लिक करके देख लीजिए और वीडियो को अभी लाइक कर दीजिए। हम कहानी शुरू करते हैं। तो एपिसोड टू की शुरुआत में हम एक लड़की रूही को देखते हैं जो अपने पापा से बात कर रही थी और उसके पापा उसे मोटिवेट करते हैं कि इस बार क्रिकेट टीम में सिलेक्शन नहीं हुआ तो अगली बार ट्राई करना। तब रूही रोते रोते फोन काट देती है, जिसके कारण उसके पापा को उसकी चिंता हो जाती है। और फिर हम देखते हैं कि शाम को रूही ने सुसाइड कर लिया है। इसके बाद हम शक्ति और उसकी माँ को देखते हैं, जिससे किराएदार किराया ही मांग रहा था। तब शक्ति कहती है कि हम अपना खुद का घर लेंगे, अपने हिस्से की गांव वाली जमीन बेचकर। ये सुनते ही शक्ति की माँ उसे डांट कर चली जाती है। फिर सीन चेंज होता है cyber security डिपार्टमेंट में, जहां रूही के पापा आशुतोष से मिलने आते हैं और हमें पता चलता है कि वो तो ब्रिगेडियर रह चुके हैं, इसलिए वो आईजी के कहने पर आशुतोष से मिलने आए थे। तब ब्रिगेडियर कहते हैं कि मेरी बेटी ने सुसाइड जो किया है उसकी वजह मुझे समझ नहीं आ रही, इसलिए आप मेरी मदद कीजिए। और आशुतोष मान जाता है। फिर आशुतोष अपनी टीम को रूही के बारे में बताता है कि इस लड़की ने क्रिकेट टीम में सिलेक्शन न होने के कारण सुसाइड किया था। फिर वो कहता है कि हमें पता लगाना है कि यह सुसाइड करने की वजह क्या थी। यह सुनकर उसकी पूरी टीम काम में लग जाती है, जहां वो रूही के व्हाट्सएप से लेकर टेलीपोर्ट तक चेक करते हैं, पर उन्हें कोई भी सबूत नहीं मिलता। यहाँ तक कि उसका फोन भी पूरा क्लियर था, जिसको देखकर शक्ति का शक बढ़ जाता है कि गड़बड़ तो जरूर है। फिर गिरीश कहता है कि रूही की फ्रेंड्स का कहना है कि रूही दो महीनों से काफी बदली बदली लग रही थी, जैसे वो किसी उलझन में हो। तब जिगर कहता है कि इंस्टाग्राम पर भी वो अक्सर पोस्ट डाला करती थी, पर दो महीने से उसने कोई भी पोस्ट नहीं डाला, यानी कि गड़बड़ इन्हीं दो महीने में हुई है। तब शक्ति को पता चलता है कि रूही ने मरने से एक दिन पहले नया फोन खरीदा था और फिर ये लोग इस केस को नए एंगल से देखने लगते हैं। फिर हम एक लड़की को देखते हैं जिसे एक मैसेज आता है और उसे देखकर वो घबराने लगती है और अपने मम्मी पापा को ही निहारती रहती है। यहाँ ऑफिस में शक्ति रूही के फोन से डिलीटेड डाटा रिकवर कर रही थी, जिसके बाद उन्हें उसके फोन में रूही की प्राइवेट फोटोज मिलती हैं और उसी में रूही ने एक वीडियो भी बनाई हुई थी जिसमें वो रोते हुए माफी मांग रही थी। यह देखकर सब लोग समझ जाते हैं कि कोई उसे ब्लैकमेल कर रहा था। अब शक्ति आशुतोष और काम्या को बताती है कि पिछले काफी टाइम से जो लोग रूही की हर फोटो को लाइक कर रहे थे उसमें से राहुल नाम की आईडी मिली है, जिसके फेक फॉलोअर्स थे और उसकी एक्टिविटी जब पता करी तो पता चला कि वो आजकल किसी पिया नाम की लड़की की फोटोज पर भी सेम ऐसे ही कमेंट्स कर रहा है। फिर जिगर कहता है कि हमें पिया की फोटोज में उसके स्कूल का नाम भी पता चल गया है, जिसके बाद आशुतोष और शक्ति पिया से बात करने के लिए उसके स्कूल निकल जाते हैं ताकि उन्हें पता चल पाए कि ये राहुल उसे ब्लैकमेल कर भी रहा है या नहीं। इधर स्कूल में हम पिया को ही देखते हैं जो स्कूल के बाथरूम में ही अपनी फोटो सेंड कर रही थी। फिर आशुतोष वहाँ की प्रिंसिपल से मिलकर पिया को बुलाने के लिए कहता है और उसके पेरेंट्स को भी बुलवा लेता है, लेकिन तब पियोन आकर बताता है कि पिया तो कहीं भी नहीं मिल रही और ये सुनते ही सब लोग उसे ही ढूंढने लगते हैं। तब हम देखते हैं कि पिया तो छत पर कूदने के लिए खड़ी है, जिसके खूब ब्लीडिंग हो रही है और उसने अपने हाथ में कंपास पकड़ा है। यहाँ नीचे शक्ति हर जगह पिया को ढूंढ रही थी। तभी पिया के हाथ से कंपास नीचे गिरता है और शक्ति उसे देख लेती है। फिर वह भागती भागती ऊपर पिया को बचाने आती है और पिया को कूदने से रोक लेती है। उतनी ही देर में आशुतोष भी ऊपर पहुँच जाता है और वो आकर पिया को खींच लेता है, जिससे पिया बच जाती है। इसके बाद पिया से आशुतोष पूछता है कि ब्लैकमेलिंग की शुरुआत कैसे हुई थी और ये बात वहाँ कोई बैठा सुन रहा था, यहाँ तक कि उसके मम्मी पापा भी। तब पिया बताती है कि कुछ दिन पहले राहुल की फ्रेंड रिक्वेस्ट आई थी और मैंने उसे एक्सेप्ट कर लिया, जिसके बाद हम दोनों में बातें होने लगी और हम दोनों टेलीपोस्ट पर भी बातें करने लगे। फिर कुछ दिनों में हमारी दोस्ती और भी ज्यादा गहरी हो गई और वो मुझसे मेरी प्राइवेट फोटोज मांगने लगा। अब मुझे राहुल काफी पसंद भी आ गया था, इसलिए मैं भी खुशी खुशी देती रही, लेकिन धीरे धीरे वो मुझसे बुरी चीजें करवाने लगा। फिर पिया बताती है कि जब मैं उसे मना करती थी तो वो कहता था कि उसे मेरे मम्मी पापा का नंबर सब कुछ पता है, इसलिए मुझे उसकी धमकी सुनने के बाद ना चाहकर भी ये सब कुछ करना पड़ता था। यह सुनकर शक्ति उसका फोन चेक करती है और बताती है कि यह है वो वायरस जो उसने फोटोज के जरिए भेजा था और उससे तुम्हारी सारी इन्फॉर्मेशन चुरा ली थी। फिर आशुतोष पिया को हिम्मत देता है और उसके मम्मी पापा से संभाल लेते हैं। इसके बाद हम ऑफिस में आशुतोष की टीम को देखते हैं, जहां जिगर टेलीपोस्ट के बारे में बताता है कि इस पे किसी भी ब्लॉकचेन नंबर से लॉगिन कर सकते हैं, इसलिए सामने वाले बंदे को ट्रेस कर पाना इम्पॉसिबल है। तब इनके सामने उसे पकड़ने का कोई सॉल्यूशन नहीं मिलता और उसी समय शक्ति को आइडिया आता है कि क्यों ना पिया के जरिए ही उसे पकड़ा जाए, जिसके बाद शक्ति पिया के फोन से उसे मैसेज करती है और उससे बात करने लगती है। तभी राहुल पिया को धमकी देकर उससे एक प्राइवेट फोटो मांगता है और पिया भी फोटो देने के लिए मान जाती है कि किसी तरह से ये पकड़ा जाए। तब शक्ति फोटो के साथ एक वायरस इधर से भेज देती है ताकि राहुल के फोन की लोकेशन और प्रोफाइल हमारे सामने आ जाए। इसके बाद जैसे राहुल उस फोटो को डाउनलोड करता है तो उसके फोन की डिटेल सामने शो होने लगती है, जिसमें आशुतोष देखता है कि ये फोटो राहुल एक ग्रुप में भेजता है और लोग उस फोटो पर बोली लगाने लगते हैं, यानी ये एक बहुत बड़ा बिजनेस था। जिसके बाद ये लोग उसकी ट्रेस की हुई लोकेशन पर पहुंच जाते हैं, लेकिन ये देखते हैं कि यहाँ पर तो हर कोई फोन में ही लगा हुआ है, तो आखिर उसे पकड़ेंगे कैसे। तब शक्ति कहती है कि अगर ये बिडिंग एक बार खत्म हो गई ना तो हम उसे कभी भी नहीं पकड़ पाएंगे, इसलिए हमें जो भी करना है जल्दी करना पड़ेगा। पर आशुतोष को कुछ भी समझ नहीं आता कि हम करें तो करें क्या। उसी समय शक्ति पिया के फोन से राहुल को टेलीपोस्ट पर कॉल कर देती है और हम देखते हैं कि ये राहुल तो एक लड़की है जिसे ये लोग पकड़कर जेल में डाल देते हैं। अब यहाँ आशुतोष उससे पूछता है कि लड़की होकर तू लड़कियों के साथ ऐसा क्यों कर रही थी, तो वो कहती है कि ये तो बिजनेस है जहाँ पर मैं काफी मोटा पैसा कमाती हूँ, और आशुतोष उसको लंबी सजा दिलाने का वादा करके वहाँ से चला जाता है। इसके बाद ये पूरा रैकेट न्यूज में भी छप जाता है और रूही के पापा भी गुनहगार को जेल में देखकर खुश थे। यहीं पर एपिसोड टू खत्म होता है। एपिसोड थ्री की शुरुआत में हम माई स्टॉक्स कंपनी के मालिक को देखते हैं, जिसके अकाउंट से अपने आप तिहत्तर करोड़ रुपए कट जाते हैं और पता करने पर उसके हाथ कुछ भी नहीं लगता कि वो पैसे गए कहाँ। इसके बाद जब आशुतोष अपने घर पर अमे के साथ खेल रहा होता है, तब डीसीपी हुसैन उसे फोन करके केस के बारे में बताते हैं। तो आशुतोष कहता है कि ये गलती तो माई स्टॉक कंपनी वालों की है, क्योंकि वो इन पैसों को संभाल नहीं पाए। पर डीसीपी हुसैन कहते हैं कि इस केस को सॉल्व करने के लिए खुद मिनिस्टर ने कहा है और उन्हीं के कारण तुम्हारा ये नया यूनिट बन पाया था।
इसलिए इस केस को सॉल्व करो। इधर हम शक्ति को देखते हैं, जो एक लॉयर के पास अपने गांव की जमीन वापस लेने के लिए चाचा पर केस करने आई थी। तब वो लॉयर उसे वो डॉक्यूमेंट दे देता है कि इस पर अपनी माँ के साइन करवा लाना, और ये शक्ति लेकर चली जाती है। इसके बाद आशुतोष और उसकी टीम मिनिस्टर के पास बैठे थे, जहां मिनिस्टर पूछती है कि माई स्टॉक का केस कहां तक पहुंचा। लेकिन आशुतोष कहता है कि ये कांड किसी कंपनी के अंदर ही आदमी ने किया है, और वो मिस्टर पीयूष को बताता है कि आपकी कंपनी से ओरिएंट बैंक को चार मेल गए थे फंड ट्रांसफर करने के लिए, जिसमें बार बार उन्नीस से लेकर सत्रह करोड़ की डिमांड आ रही थी। पर मिस्टर पीयूष कहते हैं कि ये रिक्वेस्ट मैंने नहीं भेजी थी, और वह बताते हैं कि बार बार पैसे ट्रांसफर करने में दिक्कत ना आए, इसलिए मैंने बीस करोड़ तक की लिमिट लगा रखी थी। ये सुनते आशुतोष कहता है कि इसलिए तो बार बार hacker ने आपके अकाउंट से बीस करोड़ से कम की अमाउंट निकाली। तब डीसीपी हुसैन पूछता है कि पैसे काटने का मैसेज तो आया होगा, और आशुतोष बताता है कि ये मैसेज तो फोन पे आते ही फोन से डिलीट हो जाते हैं। और पीयूष बताता है कि मुझे तो बार बार बैंक से नॉर्मल अमाउंट का ही मैसेज आता था, इसलिए मुझे लगता था कि सब कुछ सेफ है। ये जानते ही आशुतोष बताता है कि वो बैंक नहीं बल्कि hacker भेजता था ताकि उसका काम आसान हो पाए, और इसे स्पूफ ईमेल्स कहते हैं, जो कि सेम बैंक की नोटिफिकेशन की तरह ही लगते हैं। और वो साथ ही बताता है कि ये सारे पैसे नेदरलैंड के अकाउंट में ट्रांसफर हुए हैं, जिन्हें बिटकॉइंस और हजार डॉलर के कई गिफ्ट कार्ड में बनाकर बेचा गया है। तब माई स्टॉक का वकील कहता है कि अगर हमारी गलती इसमें सामने आई तो हमें बैंक से एक भी रुपया नहीं मिलेगा। और मंत्री भी कहती हैं कि तुम्हारी इस यूनिट को हमारा पैसा तो पता लगाना ही होगा। ये सब कुछ वहां बैठी शक्ति चुपचाप सुन रही थी, और तभी उसे आइडिया आता है और वो बताती है कि ये सिक्योरिटी के कारण हुआ है। अगर ईमेल की प्रॉपर सिक्योरिटी होती तो ऐसे मेल मिस्टर पीयूष को आते ही ना। और वह बताती है कि ये हम बैंक में प्रूफ कर सकते हैं, उसी बैंक का स्पूफ ईमेल बनाकर, ताकि पैसे मिल जाएं। इसके बाद जब ये लोग माई स्टॉक के ऑफिस में इन्वेस्टिगेशन कर रहे थे, तब मिस्टर पीयूष बताते हैं कि बैंक वाले पचास परसेंट पैसे देने के लिए तैयार हैं, बताओ ले लो क्या। तब शक्ति बैंक के ईमेल को स्पूफ कर लेती है और आशुतोष कहता है कि हम कोर्ट में प्रूफ तो कर ही देंगे, इसलिए आप सोच लीजिए कि पूरा पैसा लेना है या आधा। जिसके बाद ये केस कोर्ट में पहुंच जाता है और दोनों वकील दलीलें देने लगते हैं। तब माई स्टॉक का वकील कहता है कि ये स्पूफ ईमेल के कारण हुआ है, ना तो बैंक वालों का सर्वर इतना कमजोर होता और ना ही हमारा पैसा उड़ता। ये सुनकर जज कहते हैं कि ये होता कैसे है, और वकील कहता है कि हम आपको प्रूफ दिखा सकते हैं, और जज ऐसा करने के लिए उन्हें तीन घंटे का समय दे देते हैं। इसके बाद शक्ति और जिगर बैंक का स्पूफ ईमेल बनाने लगते हैं, पर इस बार तो उनकी सारी प्लानिंग बर्बाद हो जाती है और बैंक का स्पूफ ईमेल बन ही नहीं पाता। तब तीन घंटे बाद जज कहते हैं कि क्या हुआ आपके स्पूफ ईमेल का, और प्रूफ न मिलने के कारण माई स्टॉक ये केस हार जाती है, यानी कि अब पीयूष को एक भी रुपया नहीं मिलने वाला। जिसके बाद आशुतोष जब घर जा रहा होता है तब डीसीपी हुसैन उसे फोन करके बताते हैं कि मंत्री जी ने तुम्हारी ये यूनिट बंद करवा दी है क्योंकि तुम उन्हीं का केस सॉल्व नहीं कर पाए। तब आशुतोष कहता है कि सर मुझे केवल दो दिन का टाइम दीजिए, हम पक्का केस को सॉल्व करके ही रहेंगे। और डीसीपी कहता है कि ठीक है, मैं दो दिन तक मैडम को संभाल लूंगा। इसके बाद आशुतोष सीधा अपनी टीम से आकर मिलता है और कहता है कि इसमें गलती तुम्हारी नहीं थी, उन्हीं की कंपनी में से कोई इस प्लान में मिला हुआ है जिसने हमारे इस प्लान पर पानी फेर कर सिक्योरिटी ब्रीच होने से बचाया, क्योंकि पिछली बार तो शक्ति ने आसानी से स्पूफ ईमेल बना ली थी, पर इस बार नहीं बना पाई। फिर आशुतोष बताता है कि हमारे पास इस यूनिट को बचाने के लिए केवल दो दिन का टाइम है और यह सुनते ही सबके होश उड़ जाते हैं। तब गिरीश कहता है कि मैं आईपीएस तो नहीं बन पाया, पर यह काम करके मुझे काफी अच्छा लग रहा है। और ये तीनों कसम खा लेते हैं कि हम इस यूनिट को बंद नहीं होने देंगे। और फिर सब लोग अपने अपने काम में जुट जाते हैं। अब शक्ति बार बार उन्हीं बिटकॉइन और बेचे गए गिफ्ट कार्ड के बारे में सोच रही थी कि इसके सेलर को कैसे पकड़ा जाए, पर उसके हाथ तो कुछ भी नहीं लगता। तब शक्ति की मन की आवाज कहती है कि सेलर को नहीं बल्कि बायर का पता कर, और वो उसी में लग जाती है और इस काम को करते करते सुबह हो जाती है। जिसके बाद शक्ति ने सारे गिफ्ट कार्ड बाय करने वाले लोगों की लिस्ट तो तैयार कर ली थी, लेकिन अब प्रॉब्लम ये थी कि असली खिलाड़ी तक पहुंचा कैसे जाए। तभी उसे आइडिया आता है और वो सब लोगों की सोशल मीडिया हैंडल्स चेक करने लगती है और शाम तक उसे फाइनली एक प्रोफाइल मिल जाती है। जिसके बाद हम आशुतोष को देखते हैं जो एक लड़की के साथ डेट पर आया था, लेकिन वहां पर शक्ति और बाकी लोग पहुंच जाते हैं और हमें पता चलता है कि शक्ति को तो आशुतोष पर क्रश आ गया था, इसलिए वो उसे लड़की के साथ देखकर जल रही थी। फिर शक्ति उसे वहीं बताती है कि हमें सबूत मिला है, जिसके बाद हम सबको ऑफिस में देखते हैं जहां शक्ति आशुतोष को बताती है कि ये लड़की बाहर की है, लेकिन इसका नाम उसी बायर लिस्ट में था और जब इसकी प्रोफाइल छानी गई तो हर फोटो पर एक बंदे का कमेंट जरूर था और वही बंदा माई स्टॉक कंपनी से जुड़ा हुआ है। तब हम माई स्टॉक कंपनी में काम करने वाले एक आदमी को देखते हैं जिसने तिहत्तर करोड़ की चोरी की थी और उसे आशुतोष ने पकड़ रखा था। वहाँ वो सब कुछ डिटेल में बताता है कि उसे पता चला था कि माई स्टॉक की सिक्योरिटी ज्यादा हाईफाई नहीं थी, इसलिए उसने यहाँ पर जॉब के लिए ट्राई करा और उसे जॉब मिल भी गई। जिसके बाद उसने एक साल तक यहाँ पर काम करके सबका विश्वास जीता और एक दिन मिस्टर पीयूष का ईमेल आईडी और पासवर्ड चुरा लिया और फिर उसने ये सारा खेल खेला। इसके बाद वो बताता है कि एक गलती के कारण मैं पकड़ा गया, ना तो मैं अपनी उस गर्लफ्रेंड को गिफ्ट कार्ड भेजता और ना ही तुम लोग मुझे पकड़ पाते। जिसके बाद आशुतोष उसे सजा दिलवाने के लिए ले जाता है और इतनी मेहनत के बाद फाइनली ये केस भी सॉल्व होता है। इसके अगले दिन जब ये तीनों टीम वाले अपने ऑफिस में आते हैं तो देखते हैं कि वहां तो नया एसी लग चुका है और आशुतोष बताता है कि मंत्री जी ने खुश होकर ये एसी लगवाया है और हमारी यूनिट को अब कुछ भी नहीं होगा। फिर वो सबको नए केस की फाइल देता है और यहीं पर एपिसोड फोर खत्म होता है। दोस्तों, आपको वेब सीरीज कैसी लग रही है हमें कमेंट में जरूर बताना और अगर आपको इसके आगे के एपिसोड देखने हैं तो कमेंट में पार्ट थ्री जरूर लिखिएगा, हम ले आएंगे। बाकी अगर आपको एक Murder mystery web series देखनी है तो आप ये वीडियो देख लीजिए।